नमस्कार, आप देख रहे हैं Uttar Pradesh Times और मैं हूं आपके साथ ज्योति मिश्रा। आइए नजर डालते हैं आज की सात बजे की सात बड़ी खबरों पर। बहराइच में हुई हिंसा को लेकर समाजवादी पार्टी के नेता और उत्तर प्रदेश विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष Mata Prasad Pandey को बहराइच जाने से प्रशासन ने रोक दिया। वो आज पीड़ितों से मुलाकात करने वाले थे, लेकिन उन्हें लखनऊ निकलने से पहले ही उन्हें रोक लिया गया। पांडे ने इसे सरकार की तानाशाही और मनमानी कहा है। पांडे का कहना है कि अगर प्रशासन ने दो तीन दिन बाद जाने की अनुमति दी तो ठीक है, लेकिन अगर अनुमति नहीं मिली तो भी पीड़ितों से मिलने जरूर जाएंगे। उन्होंने बताया कि जिला प्रशासन ने कहा है कि हमारे आने से शांति व्यवस्था में बाधा पैदा हो सकती है, जो ठीक नहीं है। प्रशासन ने अनुरोध किया कि हम अभी वहां ना जाएं। बहराइच हिंसा को लेकर CM Yogi ने बैठक की। आला अधिकारियों के साथ करीब आधे घंटे तक बैठक चली। DGP Prashant Kumar बैठक में मौजूद रहे। एडीजी Law and order भी बैठक में मौजूद रहे। बहराइच के वर्तमान हालात के बारे में सीएम को रिपोर्ट सौंपी गई। रिपोर्ट में यह बताया गया कि दंगे के दौरान पुलिस अफसर दंगों को नियंत्रित करने में असफल क्यों रहे। साथ ही यह भी बताया गया कि घटनास्थल पर देर से पहुंचने वाले अधिकारी कौन थे और मौके से पुलिस फोर्स लेकर कुछ अधिकारी दो किलोमीटर दूर क्यों खड़े थे। एक अहम सवाल यह भी था कि जब फसाद शुरू हुआ तो एक अधिकारी दुकान में छिपकर क्यों बैठ गया। इसके अलावा मुख्यमंत्री को बहराइच में pwd द्वारा लगाए गए नोटिस और ध्वस्तीकरण की कार्रवाई के इंतजाम के बारे में जानकारी दी गई। बैठक के बाद ये संकेत मिले हैं कि अधिकारियों पर सख्त कार्रवाई हो सकती है। यूपी में तेरह नवंबर को होने वाली नौ सीटों के उपचुनाव को लेकर CM Yogi adityanath ने सीटों के प्रभारी मंत्रियों के साथ लंबी बैठक की। उन्होंने सभी नौ सीटों को जीतने की बात कही है। बैठक में मुख्यमंत्री ने सभी नौ सीटों पर उपचुनाव को जीतने के लिए मंत्रियों और पदाधिकारियों की जिम्मेदारियां भी निर्धारित कर दी हैं। बैठक के दौरान मंत्रियों और पदाधिकारियों के बीच आपसी समन्वय को और अधिक मजबूत करने पर जोर दिया गया। ये भी तय हुआ कि उपचुनाव में पार्टी का कोई भी नेता अपने निर्धारित क्षेत्र में जिम्मेदारियों का निर्वहन करने में कोई कमी न छोड़े। मुख्यमंत्री ने कहा कि उपचुनाव जीतना केवल चुनावी सफलता नहीं बल्कि जनता के विश्वास की जीत होगी, इसलिए हर सीट पर जीत सुनिश्चित करने के लिए पूरी निष्ठा और समर्पण के साथ काम किया जाना चाहिए। उत्तर प्रदेश में विधानसभा उपचुनाव के साथ ही महाराष्ट्र और झारखंड में चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। सियासी हलचलों में इस बात की चर्चा तेज है कि चुनाव दर चुनाव विपक्ष के मजबूत होने के साथ ही बसपा सुप्रीमो का झुकाव गैर बीजेपी दलों की तरफ होने की आहट सुनाई देने लगी है। ये भी चर्चा है कि इन चुनाव में बसपा और गैर भाजपा दलों की मदद कर सकती है। इस बात से उठी सियासी लहरों ने बीजेपी के रणनीतिकारों को चिंता में डाल दिया है। चुनाव से पहले बहुजन समाज पार्टी की मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। बसपा शासनकाल में हुए स्मारक घोटाले का सियासी बोतल में बंद जिन एक बार फिर से बाहर आ चुका है। अरबों रुपए के चर्चित घोटाले की फाइल पर जमी धूल प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने साफ कर दिया है। इस मामले में तत्कालीन आईएएस अफसर रामबोध मौर्य एक बार ईडी के सामने पेश हो चुके हैं। गवाह को धमकाने के मामले में कोर्ट ने सपा नेता Azam Khan को शनिवार को तलब किया। वो कोर्ट में कड़ी सुरक्षा के बीच पेश हुए। वो एक साल से सीतापुर जेल में बंद है। जन्म प्रमाण पत्र मामले में सात साल की सजा सुनाए जाने के बाद वो पहली बार रामपुर कोर्ट पहुंचे।
सपा नेता Azam Khan पर चौरासी मुकदमे कोर्ट में विचाराधीन है। इनमें से एक मामला गवाह को धमकाने का भी है। बेरियान निवासी नन्हे ने 17 अगस्त 2022 को शहर कोतवाली में सपा नेता Azam Khan समेत छह लोगों के खिलाफ धमकाने का मुकदमा दर्ज कराया था। उनका आरोप है कि वो डूंगरपुर के एक मामले में वादी हैं। आरोप है कुछ लोग उसके घर आए और सपा नेता के पक्ष में गवाही न देने पर धमकाया। यह मामला फिलहाल एमपी एमएलए सेशन कोर्ट में विचाराधीन है। ज्ञानवापी मामले से जुड़ी बड़ी खबर, आज Gyanvapi Case के मूल वाद में सुनवाई पूरी हुई। सिविल जज senior division fast track court में सुनवाई हुई। Anjuman Intezamia Masajid Committee में अपना पक्ष रखा। मामले में दोनों पक्षों की बहस पूरी हो चुकी है। 25 अक्टूबर को मामले में फैसला आ सकता है। आपको बता दें कि हिंदू पक्ष ने सेंट्रल डोम के नीचे शिवलिंग होने का दावा किया था। इसके साथ ही हिंदू पक्ष ने परिसर में बचे शेष स्थल की खुदाई कराकर एएसआई सर्वे कराने की मांग की है। दो मुल्कों के बीच भले ही सरहद की दीवारें बन गई हों, लेकिन दोनों मुल्कों के लोगों के दिलों में रिश्ते लगातार मजबूत होते जा रहे हैं। ऐसा ही मामला जौनपुर शहर में देखने को मिला, जहां भाजपा नेता के बेटे की शादी Pakistan के लाहौर शहर में तय हुई थी, लेकिन वीजा न मिलने से आखिरकार शुक्रवार की रात ऑनलाइन निकाह दोनों मुल्कों के मौलाना ने कराया। बारात में सैकड़ों लोग बाराती बनकर पहुंचे। वहीं Pakistan के लाहौर शहर में भी दुल्हन के यहाँ लोग शादी में इकट्ठा हुए थे। दोनों के निकाह होने के बाद अब दुल्हन की Pakistan से वीजा मिलने के बाद विदाई का दूल्हे को इंतजार है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। यूपी से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Uttar Pradesh Times. धन्यवाद।
हम हैं देश के दिल उत्तर प्रदेश की धड़कन, Uttar Pradesh Times.